सेम राजे के बाड मेर दोरे पर आतंकी साया मन्रा रहा है सेम राजे के दोरे को लेकर एक निजी न्यूस चैनल को धमकी भरा खत मिला है खत में सरकेट हाउस को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है बाड मेर रस्पी ने धमकी भरे खत की पुष्टी भी कर दी है आपको बता दे कि 23 अक्टूबर को सीम राजे बाडमेर के दौरे पर रहेंगी तो दौरे को लेकर धमकी भरा खत मिला है और सरकेट हाउस को उड़ाने की धमकी दी गई है इसके पुष्टी भी कर दी गई है इसके पुष्टी भी कर दी गई है इसके खत में एक निजी निवस चैनल को ये खत भेज दिया गया है और इसके पुष्टी भी अधिकारियों दौरा की गई है इसके खत की पुष्टी की गई है कि वाकर इस सरकेट हाउस को उड़ाने के लिए धमकी बरे खत भेजे गई है पार्क वियस्थापितों को लेकर PCC अध्यक्ष सचिन पाइलट का बयान आया है पाइलट ने राजस्थान में आये पार्क वियस्थापितों को लेकर केंडर और पुष्टी सरकार से समविधनशील रवया अपनाने की मांगी है पाइलट ने का है कि पाकिस्तानी लोग भारत के वीजा पर कुछ समय पहले पहुँचते है और उन्होंने अब पाकिस्तान जाने सिंकार करते हुए सरकार से मांगी है लहाजा अब इने स्थाई तोर्त और तुदेश में रहने की सिकर्टी परदान कर देनी चाहिए सचिन पालक ने बांग की है कि सरकार मानवी आधार पर इस प्रकरन का जल्द लिप टारा करे और आज भी जो हिंदू इस्थापित हैं जो सरत के उस पार से हहाँ पर आए है मुझे रगता है कि मानवी आधार पर सरकार को कुछ ना को संग्या लेना चाहिए और अगली कहबर सुरत गड़सें जहां दो संदिग दी यूकों की गिरफतारी के खबर से पुलिस फुरश्चासन में हरका मचा है मताय जारा कि संदिग दी यूकों की गिरफतारी की कारवाई पुपिय अज़िसी ने की है दोनों बग वार्ड नमर 22 की मदीना मस्जिद में रुके थे दोनों ने खुद को यूपी के अलिगर्ट का रहने वाला बताकर मस्जिद में कमरा भी लिया था जिनने गिरफ्तार कर लिये जाने की सूछना है पुलिस मस्जिद प्रबंदन से मामले को लेकर पूश्टाश कर रही है पुलिस अधिकारी इस मामले में कुछ पी कहने से बच रहे है खान अवंटन घूसकान मामले को लेकर दिल्ली से आई सियजी टीम ने अब दस्तावेस खंगालना शुरू कर दिया है बताया जा रहा है कि टीम के सदस्यों ने विवादित खान अवंटन से जोड़े दस्तावेस को लेकर दुढ़ा के अधिकारियों से पूश्टाश भी की है इसकी जानकारी खनन मंतरी राजकुमारेन वाले दी उन्होंने काये कि मामला सामने आया है तो जाँच भी होगी साति उन्होंने ये भी कहा है कि राजसरकार ने प्रारंभिक जांच में साम्याय तत्थों की आधार पर 601 खान निरस्त कर जांच लोकाईवत को सौंपती है अब प्रदेश में खाना वंटन ओनलाइन निलामी के जरीय होगा मुख्यमंत्री वसुत्र राजे ने राजबहन में राजपाल कल्यान सिंग से मुलाकात की दरसल नमिलने का प्रमुक कारण राज मार्वादिकार आयो की अधाक्ष और मुख्य सूशना आयुत के नियुक्ती को लेकर है तरसल राजब मार्वादिकार आयो की अधाक्ष पद के लिए प्रताश चांटिया मुख्य सूचना आयुट के लिए सूरेश चौधरी और सूचना आयुट के लिए आसुतोष शर्मा के रांक भोशना हुई थी उसी को लेकर अंतिम मंजूरी के लिए मुख्यमंत्री राजे राज़पाल कल्यान सिंग से मिलने पहुची अगर राज़पाल द्वारा मंजूरी मिल जाती है तो सभी को गोपनियता से श्वपत दिलाई जाएगी वही पीसी से चीप सचिन पाइलट के नित्रतों में कॉंग्रस प्रतिनी धी मंडल ने भी राज़पाल कल्यान सिंग से मुलाकात की कॉंग्रस प्रतिनी दिमंडल ने राजपाल कल्यान सिंग को ग्यापन सौपा जिसमें राजपाल से विधान सभावें पारित किये गए रायस्थान सहकारी सोसाइटी अधिनियम के संशोधन को अनुमोधित नहीं करने की मांगी गए कॉंग्रस निताओं का आरोप है कि संशोधन के जरी राजपाल को संभधान की भावना के खिलाप जाकर शक्तिया दी गए है कॉंग्रस कारोप है कि सुवे में समय पर सहकारी समीतियों डेरू के चुनाव लगी करवाये जा रहे हैं जिस्के राजप सहकारी प्राधिकरन का गठन करने की उदेशे पर ही सवाल उटता है देश की पार्लिमेंट ने और उसके बाद मामें राष्टपती जी ने एक कानून बनाकर देश भर में लागू किया था और उसमें ये बादे किया गया था सब सरकारों को की सई समय पर चुनावों जिस प्रकार सरपंच प्रदान प्रमुख का एक दिन का कारेकाल भी नहीं बढ़ा सकती कोई सरकार ठीक उसी तरह जो कॉपटेव की सोसाइटीज हैं बैंक्स हैं डेरी के बोर्ट बगर आएं उनका भी कारेकाल बढ़ानी की ताकत द्राज सरकार के पास नहीं शिवसेना के विरोत के बाद BCCI और PCB के बीच वारता रद होने के मुद्धे पर राजनीती तीज हो गई है तो इन विदेश राजमंतरी वीकेर सिंग का कहना है कि भात पाक के बीच सर्राम जैसी कोई बात नहीं है किसी भी छोटी बात को तूल नहीं दिया जाना चाहिए ये बात उन्होंने जैपूर के शाफुरा में दी एक बच्चाओ में कही है पाकिस्तान के साथ तेकर खेलने को लेकर शिवसेना के विरोध को लेकर उन्हें काया कि इन बातों पर ध्यान देने की जरूरत भी नहीं है भारत की विदेश नीती बिलकुल साफ है कि अंचाहते हैं कि सब विदेशों के साथ स्वहाधु कुन रिष्टे हो और इसके लिए अच्छा बात आवरंधी हो इससे पहले शाहपुरा के मिद्वे परिस्तर में वीजेपी कारेकरताओं ने मंत्री विकेस्टिंग का जोरता स्वाधत किया और यह देख्ती का जो चीज़े होती है कोई संस्ता कुछ कर रही है कोई आदमी कुछ कर रहा है उसके पर जादा सोथ विचार करने के अबश्यक्ता ने कहा है कि जल्द ही नए 20,000 रेडियोल्जिस्ट के भरती होगी उन्हों ने बुन्दी अस्पताल के लिए 60,000,000 रुपे की मरमत कारेसा हे पिजले के आज सामुदाइक स्वास के इंद्रों पर मरमत के लिए लाख हो रुपए देने की उहोशना की है वह इस दिला अस्पताल में और चक्त इरिक्षन को आए सुबे के स्वास मंतरी राजिन राठोर ने अस्पताल में गंदगी देखकर जमकर फटकार लगाई पिए को यहाँ पर अस्पताल में चकिस्ता मंतरी को देख चिकस्रा कर्मियों में हड़ कम्प मच गया आनन फानन में सफाई का काम शुरू हो गया चिकस्रा मंतरी ने ट्रॉमा आवर्ड में ओपरेशन भूम को जल शुरू करने और बाहर खाली पड़ी जगह में गार्डनी लगाने का निर्देश दिया साथी अस्पताल की वेवस्था दुरुस्त करने के भी निर्देश दिये प्येमों को जित्ती भी पद खाली है उनको समीधा के स्तर पर अपने स्तर पर एक जिला कलेक्टर साथ की चेर्मिंसिप में कमेटी बना कर उसका रिकूर्टमंड यहीं कर लेंगे एक बार तांगि जब तक पस्ताई रूप से नहीं आये तब तक वो काम अपना करेंगे यहां सेंटरल अक्सिजन पाइप आज तक बनने के बाद दो मेने के बाद खराब हो गई इसके लिए इसी सब्ता में बाई मेडिकल इंजिनेर यह आएंगे और उसको फंद्रा दिन में चालू करने का काम हम ब्लोग करेंगे एक्सरे की मसीन को देखते हुए इसी तीन मेने में एक डिजिटल एक्सरे यहां इस प्यमो उस्पिरल में नए आप देंगे और उसके लिए एक नए रेडियोग्राफर की पद भी हमें यहां लगाएंगे बाइस लाग की लागत से मोर्चरी और उसमें डी फ्रीजर के साथ मोर्चरी बनाने का निर्णे भी नितिकतने ने ले लिया तीन मेने बाद अब यहां हर मैने जोईन डारेक्टर आकर इस प्यमों के अंदर जो आज फैसले हमने किये हैं उसकी स्मिक्षा करेंगे सीटी स्कैन आने वाले दस दिन के अंदर अब गंटे दो गंटे काम करते हैं इसके लिए भी निर्देश जारी कर दिए बगरू के कलवारा में पी एचीडी मंत्री किरन महिश्वरी ने सौर उज़ा से चले ता आरो प्लांट का बटन दवा का शुरूर्ण किया आरो प्लांट के चालू होने से लोगों को अवशुद जलुक लगध होगा पारिसान कुदेश का यह पहला प्लांट है जिसे हर ग्रामिर को 20 पैसे प्रती लीटर दर से शुद पेज जल मिलेगा इसके लिए ग्रामिर महिलाओं को काट जारी के गए है बंदुर किरन वहिश्वरी ने काए कि प्लांट के शुरू होने से सभी को फ्लोराइड मुक्त पानी मिलेगा तुमाइं को नी करवा रहे हैं बीस पैसे प्रती लीटर में बेचता है उसकी एक हायर कैप हमने लगा दिये बीस पैसे ज़्यादा मेंगा वो बेच नहीं सकता है यहाँ पर उसकी कीमत में उस पर लिखती जाएगी के इतरे में होगा और वो उस पानी को गाउं के लोगों को कार्ट दे दिये है उनको मेंबर बना दिया है और उस मेंबर्शिप के मादिम से वो अपना कार्ट लेकर आएंगे और यहाँ से पानी लेगे जाए केंद्री जलसन साधन मंतुरी प्रोफेसर सावला जात ने सहकार को सबसे बड़ी आवश्रक्ता बताया है उन्होंने मेडिया से सहकार का मतलब भी साचा किया उन्होंने काए कि सहकार का अर्थ सब एक के लिए और एक सब के लिए है उन्होंने काए कि सरकार की कई योचनाय सहकार के जरीए ही संचालित हो रही है इसलिए जरुवत इस बात की है कि उनका लाफ सब को मिरे और इसके लिए हम सब को मिलकर कोशिश करनी होगी जारने ये बाते हैं अजमेर के केंदुरी एस सहकारी बैंक का चुना में नवनिर्वाचिस सदस्यों और अध्याक्ष किया विननन समारोह में कही बीजेपी मुख्याले में लगे मंतरी दर्बार में उत्सिक्षा मंतरी काईचन सरा, फेम सिंग भडाना, राजकमार रिन्वा ने कारे करताओं के फर्याज सुनी इस दोरान सिक्षा, ग्रेह जल्दाए भी बाक से जोड़ी तमाम शिकायते आई, वह जोदपूर नैशनल युनिवर्सिटी के फर्जी माक्षीट का भी मामला सामनी आया साथे सिक्षा, फस्वास बार में तबार में तबार में प्रेश्या नेकरी काईकारिका का मुख्यो मुख्यमंत्री वसंत्रा राजय ने इंद्रा गांधी पंचायती राज संस्थान में महात्मा की स्मृतियां चल प्रदर्शनी का अवलोकन किया जफो में आयस सर्च वर्टी प्रदर्शनी में राज़िका के जिवन दर्शन के सोटो और डियो वीडियो के माध्यन से दर्श आए गए हैं परसल में खाडि स्कॉस को भी से इंद्राजरे रेखा है उन्हें का है कि तर्श सरकात वेक में खाडि रामजयोग का लापें पीम रवाई छपाई हस्तिक्सिल को बढ़ावा देकर नौजवानों को इसे जोरने का काम सब रही है वहीं उन्होंने का है हमात्मादांती में चरखा वेक मजयोग से लोगों को जोर कर दी अंग्रेजों को भारत प्रोड़ने की में जोर किया था और खाड़ी उस वक्त हमारी जनकेशना का जरियाती तो हम लोग सब में अपने अपने क्लासिज में चुटपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं और मेक इन इंडियार हमारे सामने आया है दोनों एक साथ किस तरीकी से जोरते हैं हमारी विचारदारा, हमारी पेंटिंग, हमारे आर्ट, हमारे सब कुछ किस तरी से निकालने का उस संस्कुति के साथ जोरने का काम किया है ओवर दी एजिस, वो मैं समझती हूँ कि हमारे कधानमंती न उसको जोरने का काम किया है कुलपतियों निक्ति को लेकर विश्वध्याले नुदान आयोक ने अपने तेवर तल्क कर लिए हैं आयोक प्रोदेश में कुलपतियों की निक्तियों में UGC के नियमों को दरकिनार करने से खफ़ा है जिसके बाद अब सरकार कुलपतियों की निप्तियों के लिए विध्यक लाएगी उच्छाग वाग ये विध्यक आगाविव धानसवा सत्र में लाने की त्यारी कर जाए आपको पता दे कि सूवे में अस्से विष्विध्याले हैं जिन में चालिस निजी विष्विध्याले शामिल है इस बीच खुद उच्छावंत्री कारिचन सराफ ने पी उजीसी की तरफ से उठे सो अबजेक्शन को स्विकारा है और कहा है कि कुलपति की निप्तित्य नियम सराफ ने सिक्षा संख्ली कारिचन सराफ ने काय है कि अलावा 132 कोलेच जैसे है जोने अधायिक मान दंड को पूरा नहीं कर पाए है जोने आस्थाई नोसी जारी करने से इंकार कर दिया गया है जैपूर नगर निगम नेता प्रतिपक्ष को लेकर चल रहा घमा सांथ थम गया है कॉंग्रेस के वर्ष पार्षद खुलाम नभी को नेता प्रतिपक्ष बनाए गया है इसके लावा पहली बार पारश्रद बने धर्म सिंगानिया को अपनेता परतिपक्ष बनाया गया है जयपुर के एक मेजी होटल में गुप्तरूप से कॉंग्रस के जयपुर पुभारी रगुष शर्मा शहर अध्यक्ष सलीम काज़ी ने कॉंग्रस के 19 पारश्रदों के करीबों के हक पर डाका डाल रहे थे जिनका सच खादया पूर्ती भार के सर्वे में सामने आया खादया पूर्ती मंत्री हेम सिंग घडाना के मताविक सर्वे और वेरिफिकेशन से पहले सूबे के 5,7,0,000,000 लोग इस योजना का लाब ले रहे थे लेकिन इनमें से आपात लोग के निकाले जाने के बाद अब 4,46,0,000,000 लोग इस योजना के लिए पात्र माने गए हैं जिने इसका लाब दिया जा रहा है वकॉल खादय मंत्री अगर कोई परिवार इस योजना के लिए पात्र होने का प्रवान देगा तो यहीं सरकार की इस योजना में शामिल कि जाएगा जाएगा इस बार टाक्सपोर कमिटी गठों के पात्रों रहे पात्र एक्स्पुलूजिन इंट्रूजिन का मापदेंड करके आज पूरे राजस्थान में यह कह सकता हूँ आप सब मीडिया कर में को सामने कि हमने 4.46 यूनिट जों में 4.46 लाग पात्रों एक्र सीकर के डियम एलन सोनी ने जेल का अच्रक निरेक्शन किया उन्होंने जेल की तमाम वेवस्थाओं का जायजा लिया एज़रान डियम को जेल में निरेक्शन के दौरान ही एक मोबाइल का चार्जा समीत एक छूटा खराब हुआ ट्रांजिस्टर मिला है डियम ने जेल में मिलिया पत्ती जनक सामगली को जब्त करने के बार जिला दिकारियों को जम कर लतार लगाई और अवेवस्थाएं तुरस्त करने की निर्देश दिये कोटा से रोंग टे खड़ी करने वारी तस्वीरे सामने आई है सड़क हादसे की तस्वीर आपको विचलित भी कर सकती है घटना कुमान पुरा धानक शेतर की है जहां दर्दनाक सड़क हादसा की शाया सीजी टीवी कैमने में गयाद हुएं तस्वीरों में आप साब देख सकते हैं स्कूटर सवार धंपती को टेज रखदार से आ रही टाटा मैजिक ने कितिनी पुरी तरह सटक कर मारी स्कूटर सवार धंपती किसी काम से Small Scale Industrial Area जा रहे हैं तबी रास्ते में टेज रखदार में क्र।ासिंग करते हैं आई टाटा मैजिक ने जोर दाटा कर मार दी हाथे में नंपती की जान तो बच गए लेकिन दोनों गंभी रूप से खायल हो गए है साधुर शेहर में गैंगरेव पिड़ित नाबाली के साथ जब पुलिस ने भी समवेदन हींता दिखाई तो खुद को इंसाफ दिलाने के खातिर ये नाबाली की टंकी पर चढ़ गए है नाबाली के परजनों की माने तो पुलिस आरोफियों की गिरफकारी नहीं कर रही है और मामले में धिलाई बरत रही है लेहाजा नाबालिक रेप पर पानी की टंकी पर अपने माता पिता के साथ चढ़ गई काफी समझाने के बाद ये सब ही नीचे उत्रे कोजा के कुनहारी थाना इलाके में दो नाबालिक बहनों को बहला फुसला कर ले जाकर उनसे दुशकर्म का मामला साम लिया है पुलिस में मामला दर्जकर आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है पुलिस की माने तो एक मजदूर की दो नाबालिक बेटियों के साथ दुशकर्म हुआ है घटना 17 अक्टूबर की है जब बच्चियों का पिता काम पर गया था मौका पाकर दूसरी बस्ती के रहने वाले शारुक और साजित ने मजदूर की नाबालिक बेटियों को बहला खुसला कर अपने साथ ले गए और बच्चियों को बंधक बना कर दुशकर्म किया वहराल दोनों आरोपी पुरिस की गिरफ्त में है आरोपियों से पूछताश की जा रही है भरतपुर में प्रेवी जोड़े की लाश मिलने से संसानी फैल गई सूचना मिलते हैं पुरीस मौके पर पहुंची और दोनों की लाश अपने कबसे में ले लिए घटना उच्चेन इलाके की है जहाँ पिंगूरा रेलिस्टेशन के पास युवक युप्ती की लाश गई है जांच के बाद ही मामले का खुलासा हो पाएगा पुर्देश में बच्चिया सुरक्षित नहीं है ताजा मामला श्राहपुरा का है जहां विरात नगर में 14 साल की बच्ची के साथ साथ यूप को ने गैंग रेब किया पुलिस ने 5 आरोपियों को गिरफतार कर लिय है रटना उस वक्ट घटी जब नावालिक पानी भर्दे के लिए हैंट पंक के पास खड़ी थी इसे दरान गाउं के ही कोची वक्ट वहां पहुंचों और नावालिक को अगवा कर इसके साथ रीथ किया लापता बच्ची को पुलिस ने तीन दिन बात खोश निकाला पेड इसे लड़के दे किर काले की पिर क्या किया इस एक अग्या इस वार्वर के वारी में एक बार से रिंसान शर्सार हो गया एक महीरे के भीतर यहां यह दूसरी घटना है जब नवजात को जन दे कर उसे फेका गया एक पूरु मंत्री के फॉर्म से महस्चन कबों की दूरी पर एक नवजात बच्ची भारी में मिली है बच्ची के गोने की आवास सुनकर लोग मौके पर पहुंचें खबर पुलीस को दिये जिसके बाद पुलिस ने बच्ची को चाइड लाइं संस्था को सौप दिया है जुन जुनु के पीजब लोडी में कारियत महिला जेएन नीलम अपने ही बनाई जाल में फस गई दरसल मामला पारिवारिक है लेकिन इसमें जो नया पिएच आया है महिला जेएन की नौकरी पर तलवा लटक गई आपको बता दे कि हर्याना के रहने वाली जेएन नीलम ने 2014 में अपने पती सुमित के खिलाब दहज प्रतारना का मामला जुन जुनु में दर्ज कराया था इस मामले में पती की गिरफतारी भी हो चुकी है लेकिन अब जेएन के पती के हाथ जो कागजात लगे हैं जिसमें नीलम पर दोकाधड़ी और सरकारी नौकरी जुएन करते वक्त खलत जानकारी दिये जाने का आरूप है इस मामले को लेका नीलम पर पेज़ दर्ज हो गया है और पुरीज में मामले के जांच शरू कर दी है दारा 420, 466, 468, 431 आईपीची का इस्तगासा पेज़ किया था वो इस्तगासा सीजेम साब ने इन्वेस्टिगेशन के लिए और रिपोर्ट दर्ज करने के लिए पोतवारी थाना जुननों को भीज़ता है एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने अजीत गड के श्रीमाधपूर पंचाज समीती के एएन को 25,000 रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों के रफतार किया है रोपी एन ने 25,000 रुपए के राशी गड़ टक नेत के पूर सरपंच के कारेकाल में करवाए गया मानकारे की यूसी जारी करने की एवस में मांगी थी जसकी शिकायत परिवादी ने एसीबी से की थी आरोपी एन को एसीबी के टीम बुद्वार को जैपूर कोट में टेश करें दी तो उनक में एक बार फिर समचार प्लस की खबर का असर हुआ है खबर दिखाने के बाद भाग हरकत में आया रूरल हेल्थ के अतरिक्त निदेशक सुनेर सिंग ने अस्पताल का दौरा किया मात्री यर्शी वार्ड के बाहर जमीन पर लेटी प्रस्ताओं को देखकर सुनेर सिंग भड़ा कुठे वर्ड की बधाली को देखकर उन्हें अस्पताल प्रिशासन को जम कर लतार लगाई साथी तीन कमचारियों को कारण बता उन्वोपिस भी जारी किया है इतना ही नहीं है अस्पताल में भरती मरिजों के रिकॉर्ड में गड़बड़ी मिलने पर उन्होंने खासी नाराज की चताई अभी अस्पताल प्रिशन करा और में मेरे कोई थोड़ी सी भी कहते हुए खुशी भी है कि उस निजिशन करें जो माने मंतरी मौदे दौरा दिशा निदेश दिये रहे दे उसके करम में कुछ काम हुआ है पर ठीक है जब कमिया है उसको हम दिए-दिर पूरी करने के कुश्च उसका दरे और उसने इलाज के अभाव में ही अस्पताल में दम तोड़ दिया जब इस बात की जानकारी स्वास मंतरी राजिन राठाओर को लगी तो उन्होंने तुरंत इस मामरे की जाँच के आदेश से दिये जैपूर से जाँच टीम अस्पताल पहुंची जाँच के बाद एक नर लिवर स्टॉमक भी दाई तरफी है डॉक्टर्स की भाषा में से देस्ट्रोक कार्डिया विद्ट साइट इन्वर्स्टर्स की जिमारी कहते हैं लेकि बच्चा अब स्वस्थ है बच्चा तायस्थान की करॉली से लेका रहने वाला है उसके पिता का कहना है कि जब साइट, अन्य और्गन भी रोटेट हो गए है और जो राइट साइट में स्टॉमक स्टॉमक का डोम है वो लेफ साइट की जगसे के लेफ्ट में हो गया है तिली लेफ्ट की जगसे के राइट में होगी है तो हैसा चैस्टर्र this Rock है न सoc chasm vi vertical και साइट्रियु इन्वर्सस पर्क नहीं होने पर परजनों ने ब्याबर उप्खन अधिकारी को ग्यापन सौपा है परजनों को खोजने के गुहार भी लगाई है आपको पता दे कि 11 अक्तूबर को ब्याबर से पांच दिन की यात्रा परिसमी तीर्थियात्री निकले थे जो अब तक उनका कुछ भी पता यात्री ब्यावर के गए वह यात्रा पे अम्रसर और वैस्नों देवी वह करीब 15 तारी के साम से पंजाब में अटके वह हैं वहां को इद्धार्मिक नपड़ा हुआ उसकी विज़े से जोत्वी में रावन का मंदिर है रोजारा उसमें पूजा भी की जाती है रावन के साथ उसके पत्नी मंदूदरी की प्रतिमावी स्थापित है ऐसी मारता है कि जोत्वी रावन का ससुराल था क्याली लंका का रावन भारत को का दमाद बना मरवार की राजधारी मंदूर र अब हैं दोटा साथा घिला हिसे लगए हैं वे जगे जहां रावन की शाधी ती वह तस्री नाम को देखा के जहां रावन ये मन्दूत्री के साथ साथ किने लिये थे इस जगाह को रावन की चवरी यारी मंदक के नाम से जाना जाता है